बॉलिवीड एक्टरस करीना कपूर खान और साफली खान के खार में जल्द ही गुंजने वाली है नन्ने मेमान की किलकारी साफ और करीना दोनों ही मौके पर सभी मीडिया वालों से बात कर चुके है जानकारी दे चुके हैं इस बीच एक एहम जानकारी सामयाई है जिसी जानकर सिर्फ सैफ और करीना के फैंस नहीं बलकि तैमूर के फैंस भी काफी खुश हो जाएंगे दर असल आने वाले महमान के लिए सैफ और करीना आभी से ही तैमूर को कई बातें समझा रहे हैं सैफ और करीना इस बात को अच्छे से समझते हैं कि जैसे ही दूसरा बच्चा उनकी घर पड़ायगा तो जाहिर सी बात है कि तैमूर को मिलने वाला अटेंशन थोड़ा कम हो जाएगा जोरान तैमूर अले खान नेगटिव ना हो इसलिए सैफ अले खान और कैटरीना ने पिछले कई महिनों से काफी कोशिश की ताकि इस तैमूर को समझा सके कि उसे पहले जितना समय क्यों नहीं मिल पाएगा बता दे कि पटोदी खानदान से जुड़े एक शक्स ने बताया है कि तैमूर इस समय काफी छूटा है ताकि उसे समझाए कि वो बड़ा भाई बनने जा रहा है खबरों की माने तो करीना ने तैमूर के लिए इनाया के साथ कुछ स्पेशल के टेट्स भी प्लान की थी जहां दोनों ने एक साथ वक्त बिताया है कि तैमूर उनकी दूच्छी जिलिवरी के बाद अपनी मौसी कर जगा इसी के साथ आपको बता दे कि तैमूर अली खान ने अपनी मा करीना के दूसरे बच्चे के लिए भी काफी जादा गिप्स लाकर रखे है और साथ ही एक शांदार सा कमरा अपने छोटे भाई या बहन के लिए सजाया हुआ है जहां पर आलिशांतरी के से तैमूर करे झाल झाल